नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel JMD digital MP में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको bataunga कि अगर आपने भी Axis Bank में खाता खुलवाया है, करंट अकाउंट हो या सेविंग अकाउंट हो, अगर आपने ऑनलाइन अकाउंट ओपन किया है या फिर किसी कियोस्क के माध्यम से अकाउंट ओपन किया है और आपको भी अपने खाते का Debit card अगर रिसीव हो चुका है बाय पोस्ट या पोस्ट ऑफिस के माध्यम से, तो आप अपने Debit card का atm card का pin kaise generate करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। घर बैठे आप अपने Debit card का एटीएम pin सेट कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन pin सेट कर सकते हैं। उसकी सारी प्रोसेस इस वीडियो में आपको लाइव बताने वाला हूँ। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम का वीडियो कर लेते स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर कहीं बार आ चुके हैं और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑन नोटिफिकेशन ऑन कर ले, क्योंकि हमारे चैनल पर मिलता रहता है आपको इसी प्रकार सीएससी और डिजिटल सर्विस से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फाइनली हम आ चुके हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर। मोबाइल की स्क्रीन पर आने के बाद आपको सिंपल सा अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं आपको सर्च में लिख देना है Axis Bank मोबाइल पे और इन्वेस्ट एंड यूपीआई। तो इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद देख सकते हैं इंटरफेस कुछ इस टाइप से दिखने लग जाएगा। तो इस मोबाइल एप्लीकेशन में आपको पहली बार जब आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको रजिस्टर कैसे करना है उसके लिए हमारे चैनल पर अलग से एक वीडियो आपको मिल जाएगा। वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको, उस वीडियो को देखकर यहाँ पर आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में यहाँ पर लॉगिन करके दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी इस मोबाइल एप्लीकेशन पर रजिस्टर कर लिया है। तो लॉगिन करने के लिए देख सकते हैं लॉगिन ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो इस लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी स्क्रीन पर आपने रजिस्ट्रेशन करते टाइम जो पिन डाला था वो पिन यहाँ पर आपको मांगा जाएगा। छः डिजिट का आप पिन सेट करते हैं तो वो पिन को यहाँ पर इंटर कर लेना है। और इंटर करने के बाद देखेंगे तो लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होएंगे तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर ऑफिशियल डैशबोर्ड के बाद देख सकते हैं सारी सर्विस कुछ इस टाइप से दिखेगी आपको। देखेंगे तो यहाँ पर आपको सारी सर्विस दिख जाएगी। अब आपको अपने atm card का pin kaise बनाना है या पिन क्रिएट कैसे करना है तो उसके लिए आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको कोने में चले जाना है और उसके बाद में देख सकते हैं आपको फिर से मैं एक बार बता देता हूँ कहाँ पर जाना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको चले जाना है इस ऑप्शन पर, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में देख सकते हैं आपको सर्विस सपोर्ट इस ऑप्शन पर चले जाना है, इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से ऑप्शन शो कर दिए जाएंगे। रिस्क ए इस टाइप से दिखेगा। उसके बाद में सर्विस दिख जाता है। तो उसके बाद में थर्ड नंबर पे ऑप्शन दिख जाता है जो आपके काम का है। देख सकते हैं यहाँ पर debit card set reset pin, मतलब आप सेट कर सकते हैं आपके जो पिन है उसको, या फिर आप रिसेट भी कर सकते हैं, या फिर फर्स्ट टाइम अगर आपका नया Debit card आया है, बाय पोस्ट आपने नया खाता खुला है तो उस कार्ड का यहाँ पर एटीएम pin को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो एटीएम pin सेट करने के लिए आपको सिंपल सा इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस टाइप से प्रोसेसिंग होगी। उसके बाद में देख सकते हैं आपका जो अकाउंट है उस अकाउंट से जो भी आपका Debit card लिंक है उसकी डिटेल यहाँ पर शो कर दी जाएगी। डिटेल मतलब कार्ड का नाम यहाँ पर दिख जाएगा, जो भी आपका कार्ड है वो उस कार्ड का नाम दिखेगा, जैसे कि हमारा Visa business classic debit card है। तो इस टाइप से हमको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा है, आपको भी अपने अकाउंट से लिंक करा हुआ Debit card यहाँ पर शो होने लग जाएगा। उसके बाद में नीचे देखेंगे तो आपको स्क्रीन पर ये दिखेगा, यहाँ पर देख सकते हैं सेट पिन, मतलब आपके Debit card का सेट पिन करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर कुछ स्टेप से दिखने लग जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं please enter four digit pin, मतलब चार डिजिट में आपको यहाँ पर एंटर पिन कर लेना है अपना। उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं please re enter four digit pin, मतलब चार डिजिट में जो पिन यहाँ पर आपने डाला है वो का वही सेम पिन आपको यहाँ पर भी इंटर कर लेना है। दोनों जगह पिन बना लेंगे अपने मनपसंद, जो आपको पिन याद रहता है, आपका जो स्पेशल नंबर है वो यहाँ पर बना सकते हैं। उसके बाद में देख सकते हैं इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे इस कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी स्क्रीन पर आ यहाँ पर देख सकते हैं आपका मोबाइल एप्लीकेशन का जो स्टार्टिंग में रजिस्टर किया था आपने अपने मोबाइल एप्लीकेशन में, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एम पिन मांगा जा रहा है। मतलब आपने जो इस एप्लीकेशन पर रजिस्टर किया था वो पिन आपको यहाँ पर एंटर कर लेना है। सिक्स डिजिट में जो आपने पिन बनाया था वो आपको यहाँ सिक्स डिजिट का पिन यहाँ पर एंटर कर लेना है। उसके बाद में देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर आगे इस टाइप से प्रोसेसिंग होगी। प्रोसेसिंग होने के बाद देखेंगे आपका जो है पिन यहाँ पर सक्सेसफुली रीसेट कर दिया गया है या फिर सेट कर दिया गया है, उसका मैसेज भी आपको स्क्रीन पर मिल जाता है, आपके मोबाइल के माध्यम से एसएमएस आ जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेस का मैसेज स्क्रीन पर आ गया है। नीचे देख सकते हैं the pin for your debit card का यहाँ पर आखिरी का नंबर दिया है और स्टार्टिंग का नंबर दिया है। उसके बाद में नीचे देख सकते हैं आपको लिखा है हैज़ बीन सेट सक्सेसफुली, मतलब आपका जो पिन है वो सक्सेसफुली सेट कर दिया गया है। उसके बाद में आपको सिंपल सा इस होम वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। होम वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर फिर से डैशबोर्ड दिखने लग जाएगा इस मोबाइल एप्लीकेशन का। तो यहाँ पर देख सकते हैं Axis bank का मोबाइल एप्लीकेशन से आप क्या क्या कर सकते हैं, उसकी सारी सर्विस इस मोबाइल ऐप में आपको दिखने लग जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी सर्विसेज यहाँ पर दिखेगी आपको, जैसे कि प्रोफाइल देख सकते हैं, अकाउंट की स्टेटमेंट देख सकते हैं, अकाउंट का बैलेंस देख सकते हैं, किसी को मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपने केवल चेकबुक बुलाना है तो देख सकते हैं चेक की सर्विस यहाँ पर दिख जाती है, लोन लेना हो तो लोन की सर्विस दिख जाती है और बहुत सारी सर्विसेज इस मोबाइल एप्लीकेशन में आपको दिख जाती है। तो फाइनली इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरी प्रोसेस बता दिया है कि आप अपने Debit card का पिन कैसे रीसेट करेंगे या फिर फर्स्ट टाइम अगर आपका Debit card आया है, अकाउंट ओपन किया है आपने, तो उस atm card का पिन आप कैसे इसको सेट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो को देखकर आप भी अपना Debit card का पिन को रीसेट या सेट कर सकेंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद साथियों।